2024 में हुए लोकसभा चुनाव में बिहार की अगर सबसे चर्चित सीट की हम बात करें तो पूर्णिया यहाँ पर सबसे चर्चित सीट रही थी, जहाँ से निर्दलीय Pappu Yadav चुनाव लड़ रहे थे और वो निर्दलीय चुनाव जीत भी चुके हैं। वहीं अब चुनाव जीतने के बाद Pappu Yadav पहली बार आज दिल्ली पहुंचे हैं, जिसके बाद उन्होंने congress के महासचिव Priyanka Gandhi से मुलाकात की है। चुनाव से ठीक पहले अपनी पार्टी का मर्जर करते हुए Pappu Yadav congress में शामिल हो गए थे। महागठबंधन में सीट बंटवारे के तहत आपको बता दें कि पूर्णिया सीट लालू यादव की पार्टी आरजेडी के खाते में चली गई थी, जिसके बाद Pappu Yadav को congress से टिकट नहीं मिल पाया था। इसके बाद Pappu Yadav ने निर्दलीय ही चुनाव लड़ने का मन बना लिया और चुनावी मैदान में उतर गए थे और अब जीत दर्ज कर चौथी बार पूर्णिया से Pappu Yadav सांसद बन गए हैं। इसके बाद Pappu Yadav आज दिल्ली पहुंचकर Priyanka Gandhi से मुलाकात करते हैं। इस मुलाकात को लेकर के Pappu Yadav ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लिखा है, देश और बिहार की राजनीतिक परिस्थितियां पर चर्चा हुई, एक ही संकल्प है, इस बार सौ पार, अगली बार congress बहुमत पार बनाना है। इंडिया गठबंधन की मजबूत सरकार, वंचितों गरीबों के नायक राहुल जी पीएम बनेंगे। बता दें आपको कि निर्दलीय चुनाव लड़ने के बाद भी Pappu Yadav पूरे चुनाव अभियान के दौरान congress या पार्टी नेताओं के खिलाफ एक शब्द नहीं बोल रहे थे। उन्होंने कहा था कि वो खुद को congress के विचारधारा के करीब पाते हैं। ऐसे में संभावना जताई जा रही है कि Pappu Yadav अब आधिकारिक रूप से एक बार फिर congress में शामिल हो सकते हैं। वहीं जब Pappu Yadav से केंद्र में एनडीए की सरकार बनने और उसमें बिहार की भूमिका को लेकर के सवाल पूछा गया तो Pappu Yadav ने कहा, आज़ाद हिंदुस्तान के बाद क्या कोई बिहार का भाग्य उदय कर पाया? बिहार का बंटवारा इन्हीं लोगों ने किया था। ना झारखंड का भाग्य उदय हुआ, ना बिहार का भाग्य उदय हुआ। झारखंड उद्योगपतियों के हाथ चला गया और अभी नीतीश कुमार को भी तीन मांगे करनी चाहिए थी। Pappu Yadav ने आगे कहा कि नीतीश कुमार को मंत्रिमंडल में शामिल नहीं होना चाहिए था और उन्हें विशेष राज्य का दर्जा भी मांगना चाहिए था। उनहत्तर प्रतिशत आरक्षण की मांग करनी चाहिए थी। इसके साथ ही जातिगत जनगणना कराने की भी डिमांड रखनी चाहिए थी और अग्निवीर योजना को लेकर के भी खत्म करना चाहिए और इसके लिए उन्हें दबाव भी बनाना चाहिए।